वो तो सब ठीक है, पर छोटी दीदी के बारे में कोई बात नहीं, छोटी दीदी के बारे में कोई जिक्र नहीं। कोई कह रहा है वो बहुत ही ज़्यादा सैड है, कोई कह रहा है कि वो बीमार है, और कोई कह रहा है कि वो प्लान कर रही है 25 तारीख का अपने हस्बैंड के लिए, क्योंकि वो बदल चुकी है और इस बार वो कैसे भी करके अपने हस्बैंड को मना लेगी। जी हाँ, ये सारे के सारे कमेंट हमारी जिज्जी के वीडियोस पे ही हैं। झूठी दीदी की छोटी बहन का कुछ भी अता पता नहीं। हालांकि झूठी दीदी बार बार बोलती रहती हैं कि मम्मी से बात हुई थी, Paretin से बात हुई थी, फलाने से बात हुई थी, ढिमकाने से बात हुई थी। और आप में से तमाम ऐसे सदस्य हैं जिनका मानना ये है कि ये सारे पहुंचेंगे शिमला, और शिमला में हमारी बड़कन्नी जिज्जी जो बनेगी बिमला, शिमला मेरा दिल, शिमला मेरी जान, शिमला मेरा जिगर। हम्म, सोलन भी पहुंच जाएं तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो हे एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जहां आज तीसरा दिन हो चुका है, छोटी दीदी गुमशुदा हैं। अब लोगों को चिंता सताने लगी है कि कहाँ है छोटी दीदी, क्यों नहीं आ रहा उनका वीडियो। तमाम लोग, तमाम सोच, तमाम बातें, पर बड़कन्नी जिज्जी या फिर बग्गी के मुंह से छोटी के बारे में कोई बात क्यों नहीं निकल रही है। वैसे तो इनका जो पॉडकास्ट हो रहा है भाई साहब, वो सारे पॉडकास्ट में इनकी जो बातें होती हैं ऐसी ऐसी होती हैं, उनसे आहत बताया जा रहा है कि छोटी दीदी किनारे कर दी गई हैं, उनको दरकिनार कर दिया इन लोगों ने। कई बार जिक्र हुआ है, लेकिन तारीफ़ें सिर्फ बड़कन्नी जिज्जी के हिस्से में ही आती हैं। वो सारी चीज़ें हमने नोटिस करी हैं। लेकिन जब आज तीसरा दिन लागू हो गया तो लोगों ने सवाल करना, पूछना शुरू कर दिया। एक जो कमेंट है इसके अनुसार जो छोटी है वो प्लानिंग कर रही है अपने पति के ह-, मतलब इस वाले बर्थडे को स्पेशल बनाने का, क्योंकि उसने सिड से प्रॉमिस किया था कि नेक्स्ट वाले बर्थडे में वो उसको उसका पापा गिफ्ट करेगी। <laughs> पापा गिफ्ट करेगी तो हरकतें शायद पहले से इस प्रकार की नहीं होती, तब शायद पापा को गिफ्ट नहीं करना पड़ता, पापा उसकी लाइफ में होती। हम्म, और छोटी दीदी की जो ये बात थी सिड से कि अगले बर्थडे में उसको पापा गिफ्ट करेगी, मैंने भी वो वीडियो देखा था, ऐसा नहीं कि मैंने नहीं देखा था। तो उसके लिए बच्चे को ये बताना पड़ता है कि बच्चे ये आपके पापा हैं, जो भी तुम बताना चाहो, बाहर जॉब कर रहे हैं या फिर जो भी, अभी वो छोटा बच्चा उसको क्या ही बताओगे कि तुम्हारी माँ इंडिपेंडेंट की लड़ाई लड़ रही है, तुम्हारे बाप ने तुम्हारी दादी ने बहुत अत्याचार करें, तुम्हारी बुआ ने माँ को निकाल दिया है। वैसे एक बार इस बारे में भी बात करी थी दीदी ने कि मैं सिट को क्या बताऊं कि जब तुम इतने इतने महीने के थे तो तुमको निकाल दिया गया था तुम्हारी माँ के साथ। ये बात भी दीदी ने बोली है। हालांकि वो भावावेश में आके बहुत सारे शब्द बोलती है और बाद में उसको बहुत ज़्यादा फील होता है। हम सबको पता है कि छोटी दीदी जो गुस्से में बोल जाती है ना, वो <laughs> कई बार कई गुना ज़्यादा बोल जाती है। पर इस बात में क्या सच्चाई है कि वो अपने हस्बैंड का बर्थडे प्लान कर रही। भाई हस्बैंड ने तो लगातार बार बार मना कर दिया है कि अब कुछ नहीं हो सकता है, मैं उस गली नहीं जाऊंगा। और रही बात एक कमेंट जो और है, इनका कहना है कहीं ऐसा तो नहीं कि Paretin को पेपर, हैंड वाले पेपर रिसीव करा दिए गए हैं जिसकी वजह से वो सदमे में चली गई हो और इसलिए वो वीडियो नहीं बना रही हो। क्या पता यही सच हो। तो देखिए, इस बारे में अंकुश ने बहुत पहले अपडेट दिया था कि डाइवोर्स के पेपर Paretin को अब इस बार बाई हैंड रिसीव करवाऊंगा। उन्होंने बोला था मैं तो जाऊंगा, साथ में एक गवर्नमेंट का कोई बंदा जाएगा जो वहाँ पर पेपर रिसीव करवाएगा। तो अब इसमें तो मैं कोई अपनी टीका टिप्पणी नहीं कर सकती क्योंकि यहाँ पर जो बातें लिखी हैं हमें नहीं पता कि दीदी ने रिसीव करे हैं वो डॉक्यूमेंट्स या पेपर या नहीं। बस इसके बेस पे ये कह पाना मुश्किल है, पर पॉसिबिलिटीज़ इसकी भी हो सकती हैं। अभी तक इस बारे में अंकुश ने भी कोई कंफर्मेशन नहीं दी है। और अगर बात करें ankush agnihotri की, एक सेकेंड, इनका भी वीडियो मैं चेक करना चाहूँगी क्योंकि जब लास्ट टाइम मैंने देखा था तब तक तो वीडियो नहीं आया था। हाँ जी, अंकुश का जो लास्ट वीडियो आया है वो वो भी दो तीन दिन हो गए हैं, तीसरा दिन है शायद। और इधर हमारी छुटकन्नी जिज्जी का भी नहीं आया। तो कहने को तो कहा जा सकता है, कुछ लोग बहुत अच्छी होप कर रहे हैं, अब वो जादू ही हो तो मे भी वो पॉसिबल हो सकती है चीज़ें, क्योंकि छुटकन्नी जिज्जी ने ऑफ कोर्स कहा था कि मेरी ज़िंदगानी में तो ये पॉसिबल है, कुछ भी हो सकता है मेरी ज़िंदगानी में। हम्म, जादू अक्सर हुए हैं और अंकुश ये मानते आए हैं कि मैं उनकी ज़िंदगी में एक जादू के अंतर्गत आई थी, क्योंकि वो तो बस मुझे दिल ही दिल चाहते थे, मन ही मन चाहते थे। जब दीदी से शादी हो गई थी तो उन्होंने कहा था कि तुम ऐसा है कि मुझे लग ही नहीं रहा कि तुम मेरी ज़िंदगी में आ चुकी हो, बिलीव ही नहीं कर पा रहे थे, ये कोई जादू हुआ जिससे ये पॉसिबल हो पाया है। मतलब ankush agnihotri को लगता था कि Paretin दीदी उसके पहुंच से दूर की चीज़ है।
लेकिन ये सपना पूरा हुआ। तो क्या फिर से छोटी दीदी की ज़िंदगी में ये जादू पॉसिबल है? का दोनों पति पत्नी उधर से ब्रिज पे दौड़ते हुए आएंगे फिल्मी स्टाइल में, ऐसे ऐसे जो नाइन्टीज़ के टाइम पे हुआ करता था, गाना गाते हुए और ब्रिज में मिल जाएंगे, है ना। वैसे जिज्जा जी पहले एक दो रील बनाए चुके हैं उधर, मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, बीती जाए जिंदगानी कब आएगी तू, चलिया तू। तो कहा दीदी चली आई, कहीं ऐसा तो नहीं हमारे जीजा जी ने फिर से वो रील वहाँ बनाई हो। वैसे ऐसे चांसेस बहुत कम हैं। हाँ, शायद दो साल पहले ऐसे चांसेस बहुत ज़्यादा थे और वो कहीं ना कहीं बोल भी रहे थे कि मैं ले जाना चाहता हूँ जज साहब, मैं घर बसाना चाहता हूँ। लेकिन अब कुछ जादू हो जाए या फिर कहते हैं ना कि कोई काला जादू हो जाए, हैं बंगाली <laughs> बाबा का जो दीवारों पे लिखा रहता है कि बंगाली बाबा का काला जादू, मनपसंद स्त्री को करे अपने वश में, मनपसंद पुरुष को करे अपने वश में, आप शादी करना चाहते हैं तो शादी हो जाएगी। मतलब भाई साहब कभी कभी दैनिक जागरण अमर उजाला उठाओ, वो हम काला बाबा बंगाली बाबा का जादू का ऐड दिया होता है। मैं तो भाई साहब पढ़ती हूँ और हंसती हूँ, सोचती हूँ किसी दिन उस पर कॉल करी जाए और रिकॉर्ड किया जाए, प्रैंक किया जाए, मज़ा आएगा। बाबा जी से कुछ पूछा जाए, लेकिन उनका महंगा महंगा ना चार्ज कटता है भाई। तो बाबा जी को तो मैं कॉल कर लूँगी और मेरा पोस्टपेड कनेक्शन है, ज़्यादा बिल बैठ <laughs> जाएगा। वैसे एक करने वाला है बाबा जी के साथ कुछ इस प्रकार की, वर्ड सच्चे होते हैं या झूठे होते हैं। सुना है कि कई बार आईवीआर पे ही तमाम पैसा काट देते हैं, तो का कुछ वैसा ही काला जादू, क्योंकि देखो छोटकन्नी जिज्जी गायब, और कई बार ये इंसिडेंस होता है कि जहाँ छोटकन्नी जिज्जी गायब होते हैं वहीं हमरे कागजी जिज्जो गायब हो जाते हैं। और कुछ लोग तो ऐसे हो जाते हैं, हाँ तुम दोनों लोग मिले हुए हो। हालांकि हम सबको पता है कि ऐसा हो, हो नहीं सकता, क्योंकि मिलने के लिए ना दिल मिले होना ज़रूरी होते। काश कि ये दोनों मिले होते तो भी हम लोग खुश हो जाते, एक बच्चे का जीवन संवर जाता। लेकिन कई बार ये जो कोइंसिडेंस है लोगों को सोचने पे मजबूर कर देते हैं। जो लोग पूरी बातें इनकी नहीं जानते हैं, जिनको लगता है कि दोनों मियाँ बीवी जानबूझ के कंट्रोवर्सीज करते हैं, इतना साल से इनका इस लफड़ा चलते आ रहा है, अभी भी किसी को कुछ किनारा नहीं मिला है, तो लोगों का शक यही हो जाता है ये दोनों नैन मटक्का पुल पे करते होंगे, हैं। ऐसा लोग कई बार लिख जाते हैं कि भाई ये उल्लू बनाए रहे हैं। कई लोग ऐसा कई बार मेरे भी videos पे लिख के गए हैं, कई बार मैंने अंकुश के videos पे देखा, कई बार तो Paretin जिज्जी पर। अब तो Paretin जिज्जी ऐसे कमेंट रखती नहीं है, पर कई बार कि तुम दोनों लोग ना मिलके गेम खेल रहे हो, कंट्रोवर्सी कंट्रोवर्सी, है ना। तो भाई साहब ऐसा है नहीं, अब ये कोइंसिडेंस है या क्या है, या फिर वाकई में पेपर पकड़ाए दिन गए हैं। अब इधर बग्गऊ है, इधर नोनो जिज्जा है, ना बुद्धिजीवी समाज है ना कंजूस समाज है उधर।
तो दीदी का कौन ले जाएगा इधर उधर। वैसे ड्राइवर भैया, मेरी जिज्जी इंडिपेंडेंट है और उसने बोला था कि जो लाइफ का ट्रुथ है वो यही है कि सब कुछ आपको अपने आप ही करना पड़ता है, तो जब वक्त आता है तो इंसान कर ही लेता है। हम्म और जो तीसरा और लास्ट वाला ऑप्शन है वो यही है, लोग लिख रहे हैं कि भैया ये सब कुनबावासी वही शिमलम मिले वाले हैं और हमेशा की तरह इतिहास दोहराया जाएगा, एक बाप बच्चे से नहीं मिल पाएगा। तो ये तीनों बातें जो कमेंट सेक्शन में हमारी छुटकन्नी जिज्जी के पुराना वाला वीडियो में लिखा है, लगा है, उसमें आप सबको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। का दोनों पति पत्नी साथ में इकरार करेंगे, इजहार करेंगे, या फिर दोनों पति पत्नी बच्चे के साथ केक काटेंगे? वैसे भैया वो माहौल एकदम ज़बरदस्त हो जाएगा। का ही बड़कन्नी के जो पॉडकास्ट बनाए रही कौनो काम के नहीं भाई साहब। अगर हमारी जिज्जी छोटकन्नी जिज्जी अपने बच्चा के साथ अपने पति के बर्थडे पे केक काटते नजर आ जाए, मतलब भाई साहब हालात जज्बात ख्यालात भाई इतने सारे व्यूज आ जाएंगे जितना शादी वाले वीडियो में नहीं आए थे। हम्म एकदम व्यूज की बौछार लग जाएगी। लेकिन हमारी दीदी का ईगो बड़ा है, नहीं तो बहुत पहले ये व्यूज आ चुके होते, बहुत पहले। हम्म कहते हैं ना कि कई बार ईगो हार जाए तो बढ़िया होता है, इंसान जीत जाए तो बढ़िया होता है। लेकिन आजकल का जो लोग हैं ना वो अपना ईगो को जिताना चाहते हैं, खुद को नहीं, इंसान को नहीं। सोचो एक फ्रेम में तीनों चेहरे और सामने एक केक, बस एक थंबनेल लगाने का देरी है दीदी। सोच लो व्यूज की बरसात हो जाएगी। और जो कोई चालबाजी इंसान करता था अपने बच्चे के लिए, तुम जा सकते हो, अब उनका जो है केक कटा सकती हो, वीडियो बना सकती हो, जलन वाकई में तुम ऐसा दीदी कर सकती हो। ठीक है, तुम लोगों की अपनी अपनी जो चीज़ें हैं साइड में है, पर अपने बच्चे के लिए तो कर सकते हो यार। बड़का बड़का सेलिब्रिटीज़ हैं ऐसा करते हैं कि भाई अपने एक्स अरबाज खान को देख लो, मलाइका को देख लो। अभी मलाइका जी के पापा मतलब उन्होंने दीवार वार फान के कूद के थोड़ा सा अपने आप को ऊपर पहुंचा दिया। अरबाज खान खान सबसे पहले पहुंचे, उसके बाद उनके जो सेकंड वाले बॉयफ्रेंड है अर्जुन अर्जुन कपूर साहब, वो भी पहुंचे। हम्म तो वैसे उनका जो चक्कर अफेयर चल रहा है वो अर्जुन कपूर के साथ चल रहा है, पर अरबाज खान पहुंचे ना, दूसरे के दिन भी पहुंचे और अपने जो सूरा खान को लेकर भी पहुंचे। अरे अरबाज खान की नई सेटिंग <laughs> तो भैया बॉलीवुड में तो ये सब चला करता है। लेकिन एक चीज़ इनकी अच्छी होती है कि कभी भी अपने बच्चों को ना उनके फादर से मिलाने से रोकते हैं और ना ही मतलब नेक्स्ट वाले पार्टनर के साथ भी उसका कुछ मेल जोल करा देते हैं, बातचीत होती है, एक रिस्पेक्ट लेवल बना रहता है। तो वही कर देते, अपने बच्चे को लेकर चले जाते, अपने हस्बैंड का केक कटा आते, है ना। इंसानियत रखो। वैसे तो तुम बोलती हो छोटी सी ज़िंदगी है, का लेके आए हैं का लेके जाएंगे, खुश रहना चाहिए, फलना करना चाहिए, ढिमका करना चाहिए। हम्म तो भाई जिसने भी ये कमेंट किया है कि पति की बर्थडे की तैयारी कर रही है, हो सकता है कि दोनों केक काटते दिख जाएं। <laughs> तो अगर वैसे तो देखो इन दोनों के रास्ते मिल पाना मुश्किल है, अब ऊपर वाला ही कुछ कृपा कर दे तो भैया बच्चे का भी कल्याण हो जाएगा, दोनों का तो होगा ही होगा। हम्म पर जैसा कि हम सब देख चुके हैं, ankush agnihotri साफ मना कर चुके हैं कि ना जी अब तो मैं पत्थर का सनम बन गया हूँ और दोबारा चीज़ें मैं ऐसी नहीं कर सकता, क्योंकि इरादे अभी भी उनके एक ही हैं। दस जून को दोहराए जो दिया था, गलती से भी अगर ऐसा कुछ सोच लेंगे तो उनको वो भरोसा नहीं कर सकते, ट्रस्ट इशू। लेकिन अपने बच्चे के लिए दोनों मियाँ बीबी यू कार्य कर सकते हैं, है ना। दोनों जाए कि भैया केक को काट के तैयारी कर सकते हैं, लेकिन लगता यही है कि भाई एक बार फिर से ईगो जीतेगा और मतलब वो चीज़ नहीं हो पाएगा कि केक को काट के भैया तुम अपने रास्ते हम अपने रास्ते हो, बच्चा भी अपने पिता के साथ टाइम स्पेंड करे, बच्चा का भी, अंकुश को भी बच्चे का प्यार मोहब्बत का पूरा अधिकार होना चाहिए, पर वो जीजी नहीं देगी क्योंकि उसका तो एक सूत्री कार्यक्रम है प्लस भड़काने वाले लोग। तो भैया क्या इस बार भी अंकुश का प्लान धरा का धरा रह जाएगा? आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपनी विचारधारा से अवगत कराइएगा। बाकी अभी के लिए इतना ही। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो पसंद आवे। चाची आए कहीं बहुत दिन से, असल में हमारी एक सब्सक्राइबर चाची को याद कर रही थी। का चाची केक लेके आई हो? अरे जाओ जिज्जी को दयाओ, जीजी को दयाओ, उसे कह दो कि अभी ना खुरापाती कोनो इंसान नहीं है, बड़कन्ने उधर अपना कंटेंट बना में बिजी है और दस हजार से ऊपर कंटेंट उनका जा नहीं रहा। इतना सब कुछ शरारत करे के बाद, इतना गड़े मुर्दे उखाड़े के बाद तो भी ना वो बिजी है और थोड़ा चिड़चिड़ी हो गए, बीमार भी हो गए, है ना। तो उनका वो बिजी है, अपने कंटेंट में बिजी रहेगी। मतलब बताओ बग्गा बग्गी बुलावे कोनो फायदा मिला है? वैसे भी उस जा रहे हैं, बग्गा बग्गी तो बढ़ रहे हैं, दीदी के दस हजार ग्यारह हजार जा रहे हैं और दुनिया भर का लड़ाई झगड़ा भी हो रहा है। तो चाची कह दो कि अपने पति के साथ जाके उसको कटवा दें। कहा तुम खुद ही काटोगी? अरे तुम काहे मनाओगी अंकुश का बर्थडे? उका दया हो तो एक बच्चे का भला हो जाएगा। ले जी, कहा नहीं नहीं हम तो अपना छोटकन्नी बड़कन्नी को भूल चुके, हम अंकुश की टीम में आए गए। <laughs> देखो ये चाची है टरू वाली, टरू वालों का कोई भरोसा नहीं। ये नाच पीटे अंकुश के जाए के कमेंट सेक्शन में लिख के आते हैं, मेरे प्यारे जीजू माफ कर दीजिए हमने आपको गरियाया था, जाके हमारी दीदी को ले आइए ना, उसको माफ कर दीजिए ना। तो ये टरू वालों का कोई भरोसा नहीं। दीदी जब प्यार जताए, पायल छनकवाए, सिंदूर लगाए तो अंकुश के पास माफी मांगने पहुंच जाए, और जैसे दीदी अपना स्क्रिप्ट चेंज करे, टोंटबाजी करे, तो फिर ये भी है ऐसा बरगैला, ऐसी शक्ल वाला, वैसी शक्ल वाला, भंकू, न जाने का का नाम रखते रहते हैं। तो ऐसे <laughs> डर वाले इनको का ही बोले। चलिए जी अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई का वीडियो में। आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पच्चीस तारीख को का होगा? सनसनीखेज खुलासा 25 तारीख को होगा।